नमस्कार। चीन की एक ऐसी करतूत आप लोगों को बताते हैं जो कभी आपने सुना ही नहीं होगा। चीन और भारत पड़ोसी देश हैं, जो कि आराम से दोनों को रहना चाहिए, लेकिन चीन भारत को घेरने के लिए इस हद तक गिर जाएगा ये कभी भारतीयों ने सोचा भी नहीं होगा। चीन इंडियन ओशन में भारत को बुरी कदर घेर चुका है, ठीक है। अब इसने कैसे घेरा, देखिए। चीन ने क्या किया, 2010 के बाद सोशल मीडिया का सहारा लिया और हर देश में, यानी Bangladesh में, पाकिस्तान में तो था ही पहले का, श्रीलंका में, Maldives में, Nepal में और अफ्रीका के कुछ देशों में अपने आदमी सेट कर दिए अपने दूतावास द्वारा। वहां के जो फेमस यूट्यूब चैनल हैं उनको पैसा देना चालू कर दिया, प्रति वीडियो 200 डॉलर से और 350 डॉलर के बीच में। उनका काम था कि अपने देश में भारत और अमेरिका की बुराई करना। Maldives की जनता जो भारत से इतनी नफरत कर रही है, इसके पीछे कमाल है Maldives के जो यूट्यूब चैनल है उनका, क्योंकि उन यूट्यूब चैनलों को चाइनीज एम्बेसी से फंडिंग होती है और वो भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं। Nepal में लगभग आज से दो साल पहले सौ से ज्यादा बड़े यूट्यूबर चाइनीज फंडिंग लेते थे और भारत विरोधी समाचार बनाते थे, जो कि सफेद झूठ होता था। और मैं भी Nepal पे वीडियो बनाता हूं, तो मेरा भी Nepal पे काफी पुराना चैनल है, चार पांच साल पुराना, तो मुझे भी ऑफर दिया कि भारत की बुराई करना है, अमेरिका की बुराई करना है और चीन की तारीफ करना है। ऐसा मैं अकेला नहीं कह रहा हूं, कुछ विश्लेषक ऐसे हैं, Nepal में भी मौजूद हैं, श्रीलंका में, Maldives में मौजूद हैं, जो साफ कहते हैं कि भाई चीन फंडिंग कर रहा है हमारे यूट्यूब चैनलों में, और जिनका काम है अमेरिका भारत की बुराई करना और चीन की तारीफ करना। मुझे भी 2018 में ऑफर आया था अपने दूसरे चैनल के लिए कि चीन की तारीफ करना है और भारत की बुराई करना है। तो भाई ऐसा तो हम कर नहीं सकते, क्योंकि भारत हमारा देश है। हम किसी की तारीफ भले ही कर दें, लेकिन चीन की नहीं कर सकते, क्योंकि उसने गलत काम कर रखे हैं, फंडिंग कर रखी है। तो ये जो जितने भी देश भारत विरोधी हो रहे हैं, इन इनका इसका मुख्य कारण जो है वो है China की फंडिंग। आप Maldives के यूट्यूब चैनल सुन लीजिए, Nepal के यूट्यूब चैनल सुन लीजिए, श्रीलंका के यूट्यूब चैनल सुन लीजिए, पाकिस्तान के सुन लीजिए, Bangladesh के सुन लीजिए। पाकिस्तान तो खैर पहले से ही भारत विरोधी, और अफ्रीका के कुछ देशों के यूट्यूब चैनल सुन लीजिए, हम सुनते हैं ट्रांसलेट करके, तब पता लगता है कि ये लोग कितना ज्यादा भारत विरोध करते हैं, झूठे समाचार बताते हैं।
Maldives, Nepal, Sri Lanka में क्या बताया जाता है कि भारत अब हमारे देश को कब्जा करने वाला है। Nepal में क्या बोलते हैं Nepal के विश्लेषक कि बहुत जल्दी भारत पूरे Nepal को कब्जा कर लेगा और भारत में विलय कर देगा, सिक्किमीकरण कर देगा। Sri Lanka के यूट्यूब चैनल भी ऐसे ही बोलते हैं कि बहुत जल्दी भारत Sri Lanka को कब्जा कर देगा, इसलिए Sri Lanka में चीन की सेना रहना बहुत जरूरी है। और यही सब पहले China ने वहां पे अपने विश्लेषकों द्वारा अपने मतलब जो थे तो Sri Lanka के ही लोग, लेकिन उनको फंडिंग करके और Sri Lanka की जनता में झूठ फूट फैलाया कि भारत Sri Lanka को कब्जा कर सकता है, इसलिए यहाँ पे चाइनीज सेना रहना जरूरी है। तभी हेमंत टोटा गया China के पास में और कुछ दिन में वहां पे चाइनीज सेना बैठेगी ही बैठेगी, क्योंकि वो मिनी China बन चुका है हेमंत टोटा। Nepal में भी बिल्कुल ऐसा ही होगा, क्योंकि चीन ने वहां पे पूरी ताकत लगा रखी है Nepal के यूट्यूब चैनलों द्वारा कि हर हाल में नेपाली जनता का ब्रेन वॉश कर दो और उनको ये बता दो कि भारत Nepal के ऊपर कब्जा करने वाला है, कब्जा करेगा, ऐसा न्यूज नेपाली विश्लेषक वहां पर देते हैं। तो चीन ने क्या कर रखा है Nepal में, नेपाली विश्लेषकों को पैसा देके और यूट्यूब चैनल पर बुलवाते हैं कि भारत Nepal को कब्जा कर सकता है, भारत नेपाली राजा को भारत ने मारा, कम्युनिस्टों को, माओवादियों को भारत ने पैदा किया, मतलब कुछ भी झूठ बुलवा देते हैं और नेपाली जनता उसको सच मानती है। अब क्यों मानती है? क्योंकि नेपाली नेता चीन की फंडिंग, नेपाली जनता में, नेपाली यूट्यूब चैनलों में चीन की फंडिंग, और बार बार उन्होंने झूठ बोला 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 और अब Nepal की जनता उसी चीज को सच मानती है। तो यही Sri Lanka में हुआ, यही Maldives में हुआ, यही Bangladesh में हो रहा है और यही Nepal में हो रहा है। देखिए, Nepal की mideeya, Maldives की mideeya, Sri Lanka की mideeya, पाकिस्तान की mideeya और कुछ कुछ Bangladesh की mideeya और कुछ अफ्रीकन देशों की mideeya चीन के कंट्रोल में पूरी तरीके से चली गई है, कंप्लीट। जो समाचार China बोलना चाहेगा भारत के बारे में वही वहां की mideeya बोलेगी। अगर आप Maldives वालों को, Nepal वालों को, Bangladesh वालों को, ये Sri Lanka वालों को कहेंगे कि आपकी mideeya चीन के कंट्रोल में गई है तो वो नहीं मानेंगे। वो बोलेंगे क्या नहीं, हमारी mideeya नहीं गई है, भारत की mideeya झूठी है। हम मानते हैं कि भारत की mideeya भी झूठ बोलती है, ठीक है, लेकिन भारतीय mideeya व्यू पाने के लिए अपने ही देश में बुराई करती है, बाकी भारत कहीं किसी भी देश की mideeya में फंडिंग नहीं करता चीन के खिलाफ। लेकिन चीन जो है हमारे अगल बगल के देशों में, थाईलैंड, म्यांमार, इन सब देशों में फंडिंग करता है यहाँ की mideeya में कि तुम भारत विरोधी बातें अपनी mideeya पर बोलो। वो स्पेशल चैनल उसने खोल रखे हैं।
और उन चैनलों की वजह से म्यांमार की जनता भारत विरोधी हो गई, थाईलैंड की जनता भी भारत विरोधी होने लग गई, श्रीलंका की जनता तो है ही है, मालदीव की जनता भारत विरोधी, Bangladesh की भी हो ही रही है, Nepal की जनता भी भारत विरोधी हो गई है, क्योंकि झूठ बुलवा के, एक ही झूठ को सौ बार बुलवा दिया अपने विश्लेषकों से, अपने नेताओं से, तो अब Nepal की जनता भी भारत को अपना दुश्मन मानती है। क्यों? क्योंकि चाइनीज फंडिंग है वहां पर। अमेरिका ने एक बार बोला था कि Nepal की mideeya चीन के kantrol में चली गई है, दो साल पहले अमेरिका ने सौ परसेंट सच बोला था। लेकिन ये बात नेपाली लोगों को नहीं लगता है, उनको लगता है हमारी mideeya सच बोल रही है। तो इंडियन ओशन में भारत को घेरने के लिए China ने सोशल media का सहारा लिया। सोशल media ने क्या किया कि उस, उन देशों की जनता को भारत के खिलाफ भड़काया और तब उन देशों में China अपना सैन्य अड्डे खोल रहा है, क्योंकि वहां की जनता को लग गया कि भारत हम पे हमला कर सकता है। अब Maldives पे सच में करेगा भारत हमला, दो हजार किलोमीटर दूर है। Maldives और भारत का तो कोई लफड़ा ही नहीं है। Maldives की इकोनॉमी भारत पर बहुत हद तक निर्भर है, फिर भी Maldives वाले भारत के दुश्मन। ये सब चाइनीज फंडिंग का कमाल है। और आपको पता होना चाहिए कि media गेम सभी खेलते हैं। अमेरिका तो खैर उन्नीस सौ पैंतालीस से ही खेल रहा है, ब्रिटेन भी उन्नीस सौ पैंतालीस से खेल रहा है। चीन अमेरिका और ब्रिटेन का बाप निकल गया। अमेरिका ने फंडिंग की बड़ी media में, चीन ने फंडिंग कर डाली, कर डाली सोशल media पर, और भारत ने दूसरे देशों की media में फंडिंग ही नहीं की। भारत को भी अपना बजट रखना चाहिए एक, कि जो दूसरे देशों की media में फंडिंग करे, जैसे Nepal, Bangladesh, Maldives, Sri Lanka, Thailand, Africa के कुछ देश, क्योंकि अगर भारत फंडिंग नहीं करेगा तो भारत के खिलाफ माहौल बनता जाएगा इन देशों में। तो भारत को भी इन देशों की media में फंडिंग करनी चाहिए। धन्यवाद।